छोटे हों या बड़े, सभी बालों के झड़ने से परेशान हैं। यदि आपको भी बहुत ज़्यादा हेयर फॉल हो रहा है, बाल उम्र से पहले सफ़ेद होने लगे हैं और बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं दोस्तों, तो आज आपके लिए एक ऐसी आयुर्वेदिक रेमेडी लेकर आई हूँ जो कि आपके रूखे सूखे बेजान बालों में भी जान डाल देगी। हेयर फॉल कंट्रोल में आएगा, प्रीमैच्योर ग्रे हेयर की समस्या दूर होगी, यदि स्कैल्प में डेंड्रफ है, किसी तरह का इन्फेक्शन है, वो भी दूर होगा। पतली चोटी को मोटी करने के लिए यहाँ पर मैं इस्तेमाल कर रही हूँ मेथी के कुछ बीजों का, फेनुग्रीक सीड। चाहे कितने भी रूखे सूखे बेजान बाल हो, मेथी को मेरे बताए तरीके से लगा लें, बालों में जान आ जाएगी दोस्तों। मेथी के बीज पोषक तत्वों से भरपूर है। थोड़ा सा हम मेथी को ड्राई रोस्ट करेंगे दो तीन मिनट, ताकि इसके जो नेचुरल ऑयल्स होते हैं ना, ज़्यादा से ज़्यादा निकल सकें। इसलिए मैं यहाँ पर मेथी को दो मिनट के लिए गैस पर हल्का सा गर्म करके फिर ठंडा करके आज इसका पाउडर बनाने वाली हूँ। करके देखिए एक बार, डब्बे में बंद मेथी की बजाय हल्की सी भुनी हुई जब मेथी को आप पीसेंगे ना, आपको पीसने में भी आसानी होगी, आप इसका फाइन पाउडर भी बना पाएंगे, साथ ही साथ इसके जो नेचुरल ऑयल्स हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा सिक्रेट हो सकेंगे। देखिए मेथी को हल्का सा सेका है दो से तीन मिनट तक के, जब थोड़ा सा ठंडा हुआ है अब मैंने ग्राइंडिंग जार पर डाला है ताकि मैं बढ़िया अच्छा ये जो मेथी है इसका पाउडर बना सकूं। कई बार क्या होता है, मेथी थोड़ी सिड़ सी जाती है, मतलब नरम सी पड़ जाती है ना, तो हमसे मोटा मोटा पाउडर बनता है और मोटे कण वाले पाउडर रहेंगे तो बालों में फंसेंगे। मेथी का इस्तेमाल किसी ना किसी रूप में बालों के लिए ज़रूर करिए। बालों के लिए एक संजीवनी है दोस्तों, ये इतना फ़ायदेमंद है, एक अमृत है मेथी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने मेथी का पाउडर बना लिया। कई बार ना मैं मेथी का ज़्यादा पाउडर बनाकर भी स्टोर करके रखती हूँ। सप्ताह में एक बार, वीक में एक बार मेथी का हेयर पैक लगाएं। सप्ताह में दो बार मेथी का तेल बालों पर ज़रूर लगाएं। बाज़ार वाले जो खुशबू वाले तेल लाते हैं ना, कलर वाले तेल लेकर आते हैं दोस्तों, कभी सोचिएगा उसमें कितना कलर, कितनी खुशबू, प्रिजर्वेटिव रहता है। ये नेचुरल ऑयल है, प्योर सरसों का तेल लिया है। नहीं पसंद है सरसों तेल, ऑलिव ऑयल ले लीजिए। ऑलिव ऑयल नहीं है, नारियल तेल है ना, आप नारियल तेल ले लीजिए। कम से कम पौन कटोरी के करीब मैंने सरसों का तेल लिया है। पौन कटोरी सरसों तेल में केवल वन टेबल स्पून मैंने यहाँ पर फेनुग्रीक सीड पाउडर को डाला है। बहुत बढ़िया तेल, कुछ डालने की ज़रूरत नहीं है, कुछ भी ताम झाम मत करिए दोस्तों। ये इतना पावरफुल हेयर ऑयल बनेगा जो आपकी हेयर ग्रोथ को फास्ट करेगा, कमज़ोर बालों को मजबूत बनाएगा, नए बालों को उगाने में मदद करेगा। देखिए गैस की फ्लेम स्लो है, बस एक मिनट और इसे गर्म करूंगी। गैस बंद है, देखिए कर दिया ना मैंने। मैंने इस तेल को उबाला नहीं है, पकाया नहीं है, बस तेल में जैसे ही गर्माहट आई है मेथी डालने के बाद गैस को बंद कर दिया है। उबालना नहीं है, आप लोग बोलते हैं ना पका हुआ तेल है, बॉईल किया हुआ तेल बालों को सफ़ेद करता, ऐसा नहीं है। परंतु फिर भी आप अपने मन की शांति के लिए तेल को हल्का सा गरम कर लें, उसके बाद हल्का सा गुनगुना भी हो जाए, गैस को बंद कर दीजिए, मेथी पाउडर डाल के इस तेल को छोड़ दीजिए। हमारे पास टाइम नहीं है कि रोज़ हम तेल की शीशी को धूप में रखें, सन की हीट के द्वारा इन्फ्यूज़ करें, रोज़ सनलाइट में रखें, फिर शाम को ला रहे हैं, नहीं कर पाते। हमको तो झटपट बनाना है और झटपट लगाना, इसीलिए तो हम लोग बाज़ार की चीज़ें खरीद लेते हैं दोस्तों, क्योंकि बनाना नहीं पड़ता है। बालों की केयर के लिए, स्किन की केयर के लिए थोड़ा सा वक्त ज़रूर रखें, करके देखिए जो रिजल्ट मिलेगा ना, इस तेल को वीक में दो बार लगाएंगे आप, रात भर लगा कर रखेंगे। सुबह आप लोग शैम्पू कर सकते हैं, जैसा भी चाहें हेयर वॉश कर सकते हैं। मैं तो लगा कर रखती हूँ, कई बार मेरी बेटी भी कहीं बाहर नहीं जाना होता तो ऑयल लगा कर ही रखती है। चलिए, तो ये तो हो गई तेल की बात, मेथी की मैंने बताया। अब मेथी का एक ऐसा हेयर ग्रोथ टॉनिक बताऊंगी। इस वीडियो में मैं आपके लिए तीन अलग-अलग तरह के एप्लीकेशन लेकर आई हूँ। तीन अलग-अलग तरह की ऐसी पावरफुल रेमेडी है जिसका इस्तेमाल आपको करना ही करना है। करके देखिए दोस्तों, कोशिश करके देखिए। स्टार्टिंग से ही केयर करेंगे ना, अपने बच्चों के बालों की भी केयर करिए। आप बड़े हैं तब भी लगाएं, मैं तो खुद पचपन छप्पन साल की हूँ दोस्तों, तो भी लगाती हूँ। तो आप लोग भी बालों की केयर करें। आपकी उम्र कम है तो स्टार्टिंग से केयर करें ताकि एक उम्र आने तक बाल सफ़ेद होने ना पाएँ। मेथी और करी लीव्स की पत्तियों को मैंने यहाँ पर एक गिलास पानी में उबाल लिया है। इतना उबाला है ताकि इसकी सारी गुडनेस, इसका सारा एक्सट्रैक्ट इस हेयर ग्रोथ टॉनिक में आ जाए। इतना पावरफुल टॉनिक है ना दोस्तों। बाज़ार का जो आप लोग हेयर सीरम लाते हैं ना, कभी देखिएगा 500-700 की बॉटल आती है दोस्तों, इतनी महंगी आती है। इस हेयर ग्रोथ टॉनिक को लगाएं जिसमें मेथी और कढ़ी पत्ता, मीठा नीम जिसे हम लोग करी लीव्स कहते हैं, इसकी सारी गुडनेस आ चुकी है। इतना ताकतवर ये हेयर ग्रोथ टॉनिक है। थोड़ा थोड़ा सा एक रुई में लीजिए, ड्रॉपर की मदद से, रुई की मदद से पूरे स्कैल्प पे लगाइए, आप बालों की जड़ों पर लगाइए। मेथी के बीजों में विटामिन सी होता है। विटामिन सी होने के कारण ये हमारे स्कैल्प को हेल्दी बनाते हैं ये बीज। मेथी के बीजों में भरपूर मात्रा में प्रोटीन होता है। प्रोटीन होने के कारण हमारे हेयर सेल को मजबूत करते हैं। साथ ही साथ मेथी के बीजों में पोटेशियम होता है। पोटेशियम होने के कारण प्रीमैच्योर ग्रे हेयर की समस्या को दूर करता है मेथी का एप्लीकेशन। ऑयल बनाकर बताया, हेयर ग्रोथ टॉनिक बनाकर बताया है, जिसे वीक में दो बार लगाना है। लगाने के बाद आपको ज़रूरी नहीं है हेयर ग्रोथ टॉनिक लगाने के बाद हेयर वॉश करें, लगा रहने दें, नेक्स्ट डे हेयर वॉश करें। वीक में एक बार मेरे इस हेयर पैक को लगाएं, जिसमें मैंने मेथी के पाउडर को दही में मिलाया। कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है कि हम विटामिन ई ऑयल डाल रहे हैं, कुछ भी मत डालिए। दही है ना, दही आपके स्कैल्प को मॉइस्चराइज करेगा, दही आपके स्कैल्प को हाइड्रेट करेगा। दही में protein, vitamin C, vitamin D, ढेर सारे पोषक तत्व होते हैं दही में। तो मैंने आज इस वीडियो में आपको मेथी का तेल बिल्कुल अलग तरीके से बनाकर बताया है। ये तेल इतना ताकतवर तेल है, वीक में दो बार लगाइए, मसाज करते हुए लगाएं। स्कैल्प में जब मालिश करेंगे तो ब्लड सर्कुलेशन फास्ट होगा।
बालों में तेल की मालिश से बालों में जान आएगी, इतना पावरफुल। ये जो टॉनिक है ना, जिसमें मैंने कढ़ी पत्ते में कुछ ऐसे डार्कनिंग एजेंट होते हैं जो प्री मैच्योर ग्रे हेयर की समस्या को दूर करते हैं। करी लीव्स में बीटा कैरोटीन, एमिनो एसिड होता है, आयरन से भरपूर होती हैं कढ़ी पत्ता, खाएं भी लगाएं भी। कम से कम चार से पाँच करी लीव्स की पत्तियों को रोज चबा चबा कर खाएं, यानी कि करी लीव्स का बालों पर एप्लीकेशन भी करें और करी लीव्स का कंजप्शन भी करें। बालों से जुड़ी हुई सारी समस्याओं को दूर करेगा। एक ऐसा hair growth powerful hair tonic का वीडियो लेकर आई हूँ दोस्तों। ये हेयर पैक बनाया है जिसमें मैंने दही और मेथी का पाउडर डाला है, इसे लगाइए, आधे घंटे रखिए, फिर हेयर वॉश करिए। आपके हेयर फॉलिकल में मेलेनिन के प्रोडक्शन को बढ़ाता है ये हेयर पैक, जिससे बाल जल्दी सफ़ेद नहीं होते हैं, लंबे समय तक बालों में कालापन घनापन बना रहता है। हाँ, आपकी उम्र हो गई है, आप साठ पैंसठ साल के हैं, तभी आपके बाल सफ़ेद होना स्टार्ट होंगे यदि प्रॉपर वीक में दो बार ऑयलिंग करेंगे। हेयर ग्रोथ टॉनिक को समय समय पर लगाइए जब टाइम है, वीक में एक बार इस ताकतवर इस जादुई पैक को जरूर लगाएं। साथ ही मेरा परिवार मुझे कमेंट एक ज़रूर कर दे दोस्तों, मैंने आपको तीन रेमेडी बताई है, प्लीज़ कमेंट करिएगा। इस वीडियो को दुनिया के किस शहर से बैठकर देख रहे हैं, कमेंट में अपना नाम, अपने शहर का नाम लिखे, ताकि जब मैं कल अगला वीडियो बनाऊं तो उस वीडियो में मैं आपको thanks बोलने के लिए, धन्यवाद बोलने के लिए आपका नाम अनाउंस कर सकूं, आपके शहर का नाम अनाउंस कर सकूं। मेरी रेमेडी को ट्राई ज़रूर करिएगा। मेरा वीडियो, मेरी मेहनत ज़रा भी पसंद आई हो दोस्तों तो प्लीज़ वीडियो को एक छोटा सा लाइक ज़रूर दीजिए। Tips Theatre चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए।